दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको अत्यधिक दूध बढ़ाने वाला दलिया बनाना सिखाऊंगा, जिससे खिलाने से आपकी गाय भैंस पूरा ब्यांत अच्छा दूध देंगी और लंबे समय तक दूध देगी। और दोस्तों, ये आप अपने घर पर जो चीज़ें मौजूद है उन्हीं से बना सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shishpal Malik और आप देख रहे हैं आप सबका पसंदीदा YouTube channel today farming zone. तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का। और दोस्तों, डेयरी फार्म और पशुपालन की जानकारी भरी वीडियो देखते रहने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट कर लें।
ਨਮਸਕਾਰ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦਾ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਾਂ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਈ ਕਰੀਏ। ਸਰਸਵਤੀ ਡੇਅਰੀ ਫਾਰਮ ਤੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਲੰਬੜਦਾਰ ਅਸੀਂ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ।
तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने अभी अभी बताया कि आज की वीडियो में अत्यधिक दूध बढ़ाने वाला दलिया मैं आपको बनाना सिखाऊंगा, जो कि आप आपके घर पर जो चीज़ें मौजूद है उन्हीं के द्वारा बना सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपने क्या लेना है, सबसे पहले आपने दो किलो दलिया लेना है, गेहूं का मोटा पिसा हुआ गेहूं, वो दो किलो आपने लेना है। उसके बाद दोस्तों, उसमें आपने उसका तीन गुना पानी एक बर्तन में डाल लेना है। यानी कि आप दो किलो geh ka daliya लीजिए और उसमें छः किलो पानी आप एक बर्तन में डालकर उसे गर्म करने के लिए एक चूल्हे पर रख दीजिए। फिर आपने उसमें सौ ग्राम मेथी दाना डाल देना है। मेथी दोस्तों दूध बढ़ाने के लिए बहुत ही उपयोगी माना जाता है। और फिर आपने सौ ग्राम तारा मीरा लेना है, वो भी आपने उसमें डाल देना है। तारा मीरा दोस्तों दूध बढ़ाने के लिए तो ज़रूरी होता ही है, साथ ही तारा मीरा से जो पशुओं की चमड़ी के रोग हैं वो ख़त्म हो जाते हैं और उनकी चमड़ी शाइनिंग मारने लगती है, चमकने लगती है। फिर दोस्तों आपने 25 ग्राम जीरा लेना है। जीरा सफ़ेद हो तो सोने पे सुहागा है, नहीं तो आप कैसा भी ले सकते हैं। और फिर दोस्तों आपने उसमें 500 ग्राम यानी कि आधा किलो गुड़ मिला लेना है। और फिर गुड़ भी दोस्तों पशुओं के लिए दूध बढ़ाने का काम तो करता ही है, साथ ही साथ ये जो मिश्रण होता है उसका टेस्ट भी बढ़ा देता है, जिसे पशु चाव से खाता है, चाव से खाता है तो अच्छा दूध देता है। फिर दोस्तों आपने 50 ग्राम नमक उसमें डाल देना है। नमक सादा नमक डाल सकते हैं, और अगर दूसरा कोई काला नमक या सेंधा नमक डालना चाहे तो वो बहुत तेज़ होते हैं, वो आपने इसका चौथा हिस्सा ही डालना है। 50 ग्राम की जगह आप 10-15 ग्राम ही डालें। तो दोस्तों ये जो मैंने बताया वो आप अच्छी तरह से पका ले। पका कर जब आप उसको ठंडा करें तब आपने उसमें 100 से 150 ग्राम सरसों का तेल मिला लेना है। सरसों का तेल भी दूध बढ़ाने में बहुत अच्छी भूमिका निभाता है। तो दोस्तों, अगर आपकी गाय भैंस 500 किलो से कम वज़न की है तो आपने 100 ग्राम सरसों का तेल लेना है और 500 किलो से ज़्यादा की आपकी गाय भैंस है तो आपने 150 ग्राम सरसों का तेल लेना है। फिर दोस्तों, आपने 100 एम एल कैल्शियम उसमें मिला लेना है और 50 ग्राम मिनरल मिक्सचर आपने उसमें मिला लेना है। फिर दोस्तों, आपने 50 ग्राम बाईपास फैट उसमें मिला लेना है। बाईपास फैट दोस्तों दूध का फैट बढ़ाने में बहुत अच्छी भूमिका निभाता है। इसके साथ ही दोस्तों, आपने 50 ग्राम 2-3 चम्मच मीठा सोडा मिला लेना है। मीठा सोडा क्या करता है दोस्तों, जो पशुओं की पाचन शक्ति होती है, जो पशुओं का हाजमा होता है उसे दुरुस्त करता है और पशुओं का हाजमा सही होता है तो पशु चाव से खाते हैं, पशु अच्छा खाते हैं, ज़्यादा खाते हैं, ज़्यादा खाते हैं तो दूध भी ज़्यादा देते हैं। तो दोस्तों, ये आपका एक परफेक्ट gehu ka daliya, अत्यधिक दूध बढ़ाने वाला दलिया जिसे कहते हैं, वो तैयार हो चुका है। ये आपने कैसे देना है, कितना देना है, कितने दिनों तक देना है वो भी बताऊंगा, लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट कर लें। तो दोस्तों, ये आपका gehu ka daliya तैयार हो चुका है। ये आपने आधा सुबह देना है और आधा शाम को देना है। और दोस्तों, सबसे ध्यान देने वाली बात जो है वो ये है कि ये आपने जब आपकी गाय भैंस ब्याह जाती है उसके एक हफ्ते बाद आपने शुरू करना है। ऐसा नहीं है कि आज गाय भैंस आपकी ब्याह गई और आज ही से ये खिलाना शुरू कर दो, ऐसी गलती कभी नहीं करनी है दोस्तों, क्योंकि ऐसी गलती अगर आपने कर दी तो पूरे ब्यात आप अपनी गाय भैंस का दूध नहीं बढ़ा पाएंगे। तो ये आपने गाय भैंस के ब्याने के एक हफ्ते बाद शुरू करना है। एक हफ्ते बाद भी पहले आपने आधा किलो गेहूं का दलिया बना के देना है, फिर अगले दिन आपने एक किलो कर देना है, उसके अगले दिन आपने डेढ़ किलो का बनाना है, उसके अगले दिन चौथे दिन आपने दो किलो का बनाना है। तो ये थोड़ा थोड़ा करके ऐसे बढ़ाते जाना है, एकदम से भी ना शुरू करें। तो दोस्तों, जो मैं कह रहा था कि आपकी गाय भैंस जब ब्याती है तभी तुरंत आपने ये दलिया नहीं खिलाना है। क्यों नहीं खिलाना है? क्योंकि जब आपकी गाय भैंस ब्याती है तो उसके अंदर से वो बहुत कच्ची हो जाती है, तो ये जो दलिया है ये बहुत हैवी फूड होता है, तो गाय भैंस अंदर से कच्ची हो जाती है तो इसको पचा नहीं पाएगी और उसमें और दूसरे इन्फेक्शन ज़रूर हो जाएंगे। तो ये ऐसी गलती आपने बिल्कुल भी नहीं करनी है, वरना फिर आप कहोगे कि सर हम तो सब कुछ खाने को अच्छा दे रहे हैं लेकिन फिर भी दूध नहीं बढ़ रही है, तो उसका एक मेन कारण यही होता है। तो दोस्तों अगली वीडियो में आप पशुओं की कौन सी बीमारी पर, कौन सी समस्या पर वीडियो चाहते हैं उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। जिस भी पशुओं की समस्या पर या बीमारी पर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे उसी के बारे में वीडियो बना दूंगा, उसकी पूरी जानकारी दूंगा, सारी डिटेल्स बताऊंगा और पूरा हंड्रेड परसेंट कंप्लीट इलाज बताऊंगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, लाइक से भी ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दूसरे पशुपालक भाइयों के साथ, ताकि वो भी वीडियो से जानकारी लेकर अपने पशुपालन को बेहतर से बेहतरीन बना सके और अपने पशुपालन की जो छोटी मोटी समस्याएं हैं उनका खुद घर पर ही इलाज कर सके और डॉक्टरों और महंगी महंगी दवाइयों के खर्च से बच सके। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। जल्दी मिलते हैं एक और नई वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार। और अगर आप हरियाणा की शानदार मुर्रा भैंसें और गायें खरीदना चाहते हैं तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा नंबर आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं। अच्छी टॉप क्वालिटी की दुधारू गाय और भैंसें आपको अच्छे से अच्छे दामों में मिल जाएंगी।